Good morning all of you. Today I am going to teach 8th chapter of math for 1st class. So let's start. आज हम क्या करेंगे? हमने देखो पहले क्या किया था? यह कोशन की थी थी ना? एड यूजिंग टेंस और वन्स. और मैंने क्या बूला था? सब अपनी बुक में फिल करेंगे और नॉट बुक में प्रेक्टिस करेंगे. ठीक है? आज हम अपनी next वीडियो स्टार्ट करेंगे. इसमें क्या है? हम 10 को 10 से एड करेंगे, 1 को 1 से एड करेंगे. तो देखो, add 10 to 10 and 1 to 1. मतलब दोनों डिजिट को add करेंगे. देखो, 34 प्लस 25. यहां करेंगे? फोर लाइन्स लेंगे. यहां लेंगे 5, 1, 2, 3, 4, 5 4 प्लस 5, इनको count करेंगे कितना हो, 9 आप ऐसे ही करेंगे, 3 यहां लेंगे 2 यहां लेंगे, 3 प्लस 2, 5, 59 आप देखो यहां, 60 प्लस 20 0, 0 मैंने बोला था, count नहीं होती है यहां लेंगे 6 lines, यहां लेंगे 2 lines 6 प्लस 2, 8, 80 आप देखो यहां, 60 प्लस 32, आप देखो 60 प्लस 32 यहां 6 line लेंगे, यहां 2 लेंगे 6 प्लस 2 एड़ करेंगे, lines count करेंगे, क्या होगा, 8 यहां क्या है, 1, यहां क्या है, 3 तो 3 प्लस 1, 4, right answer is 48 next देखे, 22 प्लस 47 2 लेंगे, यहां पर 7 lines लेंगे आप इनको count करेंगे, 7 plus 2 count करने से 9 आप यहां 2 लेंगे, यहां 4 लेंगे आप इन दोनों को count करेंगे, 6 तो 69, ठीक है आप यह क्या करेंगे, हम अपनी बुक में practice करेंगे, इन sums को सब अपनी बुक में fill करेंगे आप सब भी solve करेंगे पेज नमबर है आपका 103 आप सब अपनी बुक में ही solve करेंगे इनको आपकी practice होगे और आप अपनी notebook में भी ऐसे digits लेंगे और उनको solve करेंगे प्लस के sums को, ठीक है जितनी ज़्यादा आप practice करेंगे उतनी ज़्यादा आपको addition के sum means plus के sum आ जाएंगे तो सब भी solve करेंगे नेक्स्ट है हमारा add by counting forward मतला आगे counting करना देखो, for example 62 plus 6 आगे 62 है अब 62 से आगे 6 तक counting करेंगे 63, 64, 65, 66, 67, 68 तो right answer is 68 नेक्स्ट है 50 plus 8 50 से आगे कहां तक counting करोगे 8 तक 8 digit तक 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 तो right answer is 58 नेक्स्ट है 74 plus 5 अब देखो, 74 से आगे कितनी counting करोगे 5 digits सक 75, 76, 77, 78, 79 तो right answer is 79 नेक्स्ट है 21 plus 7 अब 21 से आगे कितनी counting करोगे 7 तक 7 digits तक 22, 23, 24, 25, 56, 27 तो right answer is 28 21 से की है ना counting 7 digits तक कहां जाएंगी 28 तक जाएगा तो right answer is 28 नेक्स्ट है हमारा story sums यह देखो, एक story की तरह सम दिये गए आपको इनको solve करना है देखो, first question है there are 24 sandwich in red tiffen देखो, यह दो tiffen है एक red है, एक white है तो red tiffen में कितने sandwich है 24 red tiffen box and 12 in white tiffen box अब यह देखो इस white वाले box में कितने है 12 sandwich है how many sandwiches are there in both the boxes अब इन दोनों total boxes में कितने sandwich है देखो, कैसे लेंगे tens और ones आप देखो, red वाले में कितने sandwich है 24 और white वाले में 12 अब इनको add कैसे करेंगे यहाँ पर 4 lines लेंगे यहाँ पर 2 लेंगे 4 और 2 को add करोगे 6 और यहाँ 2 लेंगे, यहाँ 1 2 प्लस 1, 3 तो total sandwiches कितने हैं 36 sandwiches है right answer is 36 next question है अंजू got 34 marks in math अंजू ने कितने marks लें math में 34 and 55 marks in Hindi and हिंदी में कितने marks लें 55 find his total marks in two subjects अब total marks कितने हुए two subjects में, देखो, कैसे लेंगे ऐसे लेंगे 34 तो math में लें and 55 हिंदी में 34, 55 अब यहाँ 4 को 4 lines लेंगे यहाँ 5 lines लेंगे count करेंगे 5 plus 4 9 ऐसे ही यहाँ 3 लेंगे 1, 2, 3 यहाँ कितने लेंगे? 5, 1, 2, 3, 4, 5 5 plus 3, 8 तो total marks कितने हुए अन जुगे? 89 marks हुए right answer is 89 next है there are 43 children in first A देखो 10 seconds लेंगे 43 children कितने है? first A में and 24 children first B 24 first B में है how many children are they are all together अब total कितने children हुए? first A और first B कि यहाँ क्या करेंगे? 3 lines लेंगे यहाँ 4 lines लेंगे 4 और 3, 7 और यहाँ 4 लेंगे यहाँ 2 लेंगे तो 4 plus 2, 6 total students कितने हुए? total बच्चे 67 तो right answer is 67 next question है मारा मनु स्कोर 23 runs मनु ने कितने स्कोर किया है? 23 runs sorry and शानु स्कोर 42 runs शानु ने कितने किया? 42 runs how many runs they made together अब दोनों के total runs कितने हुए? यहाँ 3 lines लेंगे यहाँ 2 लेंगे 3 plus 2, 5 यहाँ 2 लेंगे यहाँ 4 lines लेंगे अब 2 plus 4, 6 तो दोनों के total runs वे 65 तो right answer is 65 यह देको story sums है आप अपनी बुक में यह भी फिल करेंगे और घर पे जितनी आप addition sums कि practice करेंगे आपको उतनी जल्दी addition sums आएंगे तो सबसे must है कि आप addition sums की बुक में भी practice करो और not book में भी अलग-अलग digits लेके practice करो इन केस आपको कोई problem आती है तो आप call करके discuss कर सकते हैं Thank you, have a nice day